ख़बर 7C उत्तरप्रदेश की दस बड़ी ख़बरें उत्तरप्रदेश के आजमगर जिले में रेलवे ट्रेक पर एक इवक का सौब मिलने से हड़कम मच गया इवक की लास्ट पीश ट्रेक पर पड़ी हुई थी जिसका सिर्थ गटा हुआ था मेरट में रविवार राती 11 बजे मौसम का मिजाच अचानक बदल गया जबाओं के साथ बारिस दुरू हो गई कुछ अस्तानों पर ओले भी पड़े बारिस से मौसम खुस्तमा हो गया सहरवासियों को गर्मी से राहत मिली है रालोद अध्रत चौधरी अजिस सिंग की अस्तिया का विसर्जन ब्रजघाट पर किया गया अस्तिवी सर्जन की रस्म जैन्त चौधरी ने पूरी की इस तौरान परिवार के लोग ही सामिल रहे छा मई को चौधरी अजिस सिंग का निधन हो गया था बिवार सुबह उनकी अस्तिया ब्रजघाट लाया गया और वहां भी दिविदान के साथ गंगा में प्रवाहिग किया गया आस्याना ठाने के सिपाई अस्वनी प्रताप सिंग्यादों की खिलाब सहकर्मी महिला सिपाही ने दुसकर्म की रिपोर्ट दर्ज कर आई है महिला सिपाही ने सरकर्मी अस्वनी प्रताप सिंग्यादों की खिलाब सिकायद की थी उसका आरोप था कि अस्वनी ने साधी का जासा देकर उसके साथ दुसकर में किया और वो साधी करने से इंकार के साथ उसे धमका रहा है बसपा सुप्रिमूम आयवती ने कहा कि यूपी में बंचैच नौ की समापती के बाद अभ्यां खास कर छोटे कस्वों अधियातों में बहुत तेजी से कोरोना महामारी के फैलने की दिल दहलाने वाली खबर मिल रही है जिससे लोग कापी दसप में है सरकार को इसकी रोख ठाम के लिए यूद अस्तर परकारी करने की सक्त जरूरत है उतर परदेश के रास्थानी लगनों में थाइलेंड की 41 वर से योधी की 3 मई को लोहिया अस्पतार में कोरोना संक्रबर से मौत हो गई यूबी पुलीस ने में संपरक किया वहाँ से अस्थानी काइटलाइंस सलमान को अंतिम संसकार के लिए जिम्मतारी दी गई पुलीस ने वीडियो पॉल के जर्ये परीजनों को अंतिम दर्शन कराने के बाद संसकार किया गया परेली जिले के अपसर कोविक को लेकर बेवस्ता बेहतर बता रहे हैं लेकिन केंद्री मंत्री संतोस गंगबार नी मुख्य मंत्री को दिये पत्र में इसकी कलई खोल दी है अपने पत्र में केंद्री मंत्री ने अच्पर्ष्ट लिखा है कि स्वास्ते प्रिभा के कुछ महत्पूर अधिकारी कों तक नहीं उठाते हैं और रेपरल के नाप पर मरीज एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में भटकते रहते हैं यूपी के उन्नौ चिले में भी सर्ट सड़क हादसा हुआ उन्नौ पुर्वा मार्ग पर लंगर्पूर गौ के पाच DCM अनी अंत्रीक होकर बाइक सवार पर पलड़ गई हादसे में DCM के नीचे दब कर दो चचेरे भाईयों समेत तीन की मौत हो गई